हमने क्रियाकलाप में देखा कि जब हम बीकर को तिरछा करते हैं तो पानी में कुछ बुलबुले बनते हैं और हर बार जब हम बीकर को तिरछा करते हैं तो बीकर के अंदर पानी का स्तर बढ़ जाता है। लेकिन ऐसा क्यों होता है? तो इसका कारण यह है कि हमारे चारों ओर हर जगह वायु मौजूद है। भले ही हमें बीकर के अंदर कुछ भी नहीं दिखाई देता है, यह हमें खाली प्रतीत होता है, लेकिन वास्तव में बीकर के अंदर वायु होती है। इसलिए जब हम इसे उल्टा करके पानी से भरे कंटेनर में रखते हैं तो इसके अंदर वायु फंसी रह जाती है। यही कारण है कि इसके अंदर पानी का स्तर ऊपर नहीं बढ़ पाता है। लेकिन जब हम बीकर को तिरछा करते हैं तो कुछ वायु बीकर से बाहर निकलने लगती है, जो हमें बुलबुले के रूप में दिखाई देती है। यानी ये बुलबुले इसलिए बनते हैं क्योंकि बीकर के अंदर की वायु बाहर निकल रही है और जब कुछ वायु बाहर निकल जाती है उसके कारण बीकर के अंदर खाली हुई जगह में पानी भरने लगता है, इसलिए पानी का स्तर बढ़ जाता है। हर बार हम बीकर को जितना अधिक झुकाते हैं उसके अंदर फंसी हुई वायु बाहर निकलती जाती है और बीकर के अंदर पानी के लिए कुछ और जगह बन जाती है, इसलिए पानी का स्तर भी बढ़ता जाता है। तो इस प्रकार इस क्रियाकलाप से हमें पता चलता है कि वायु हमारे चारों ओर हर जगह मौजूद है। भले ही हमें कंटेनर, बीकर आदि खाली दिखाई देते हैं, लेकिन वास्तव में ये पूरी तरह से कभी खाली नहीं होते। इनके भीतर एक चीज़ हमेशा मौजूद होती है और वह है वायु।